सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही। जय संतोषी मां। दोस्तों, स्वागत है आपका। मेन जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियां, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 11 जुलाई 2024 दिन गुरुवार, आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि सुबह दस बजकर तीन मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। नामक पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र दोपहर एक बजकर चार मिनट तक रहेगा। इसके उपरांत उत्तर फाल्गुनी नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर दो बजकर बारह मिनट से दोपहर तीन बजकर बावन मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पांच मिनट से दोपहर बारह बजकर उनसठ मिनट तक। आज चंद्रमा जुलाई ग्यारह शाम सात बजकर उनचास मिनट तक सिंह राशि उपरांत कन्या राशि पर संचार करेगा और आज सूर्य मिथुन राशि पर रहेगा। वार्षिक राशिफल 11 जुलाई 2024 गुरुवार। आज आपकी एकाग्रता और विचार शक्ति अपने चरम पर है, इसीलिए आप अपने आसपास के लोगों की स्थिति के प्रति और भी संवेदनशील रहेंगे। इससे आपको पिछले कुछ मतभेद सुलझाने में मदद मिलेगी। आप किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आ सकते हैं जिससे आप काफी पहले अलग हो गए थे। यह समय मतभेद भुलाकर आगे बढ़ने का है। इसके लिए आपको कुछ झुकना पड़े तो झुक जाइए। आपका उदार स्वभाव आपके लिए कई खुशनुमा पल लेकर आएगा। यदि आप आय में वृद्धि के स्रोत खोज रहे हैं तो सुरक्षित आर्थिक परियोजनाओं में निवेश करें। आपके आकर्षण और व्यक्तित्व के माध्यम से आपको कुछ नए दोस्त मिलेंगे। रोमांस के लिहाज से यह बहुत अच्छा दिन नहीं है, क्योंकि आज आप सच्चा प्यार ढूंढने में विफल हो सकते हैं। आप किसी बड़ी योजना या घटना में भागीदार होंगे जिसके लिए आपको सराहना और पुरस्कार मिलेंगे, लेकिन इससे आपको ही नुकसान होगा। आपका वैवाहिक जीवन आपके परिवार के चलते नकारात्मक रूप से प्रभावित हो सकता है, लेकिन आप दोनों होशियारी से चीजों को संभाल सकते हैं। सामाजिक गतिविधियों में आपकी उपस्थिति रहेगी और संपर्क का दायरा भी बढ़ेगा। युवाओं को अपने करियर से संबंधित कोई शुभ सूचना मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। किसी संबंधी से चल रहा विवाद सुलझ जाएगा और संबंधों में दोबारा मधुरता आएगी। कठिन समय में लोग किस प्रकार से आपका साथ देते हैं, इस बात पर ध्यान देना होगा। आज आपको अलग अलग जिम्मेदारियां मिल सकती हैं जिन्हें निभाना आवश्यक होगा। दिन के अंत तक आप काफी व्यस्त रहेंगे और अपनी काबिलियत के प्रति जागरूकता महसूस करेंगे। अगर आप नया काम प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं तो जल्दी ही सफलता मिलेगी। पार्टनर को नजरअंदाज ना करें, वरना नाराजगी बढ़ सकती है।
अधिकता के कारण सेहत खराब होने की संभावना है। सुबह आय की स्थिति अच्छी बनी रहेगी, लेकिन दिन के बीच में धन संबंधी समस्या हो सकती है। हालांकि आर्थिक समस्याएं शीघ्र ही दूर होंगी। कुछ मामलों में अनिर्णय की स्थिति बनेगी, लेकिन सही सलाह से आगे बढ़ने में सक्षम होंगे। परिवार के मामले सुखद रहेंगे और नौकरी में जिम्मेदारियां भी बढ़ सकती हैं। दिन में किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आएगी। आय की स्थिति मजबूत रहेगी और किसी नए बड़े कार्य की योजना भी बनेगी। आपके विचारों से दूसरे प्रभावित होंगे और सम्मान की प्राप्ति होगी। दिन के अंत में परिवार में कुछ परेशानी आने की संभावना है, लेकिन सावधानी बरतने से लाभ होगा। कार्य की अधिकता भी रहेगी और व्यवसाय में कठिनाई भी आ सकती है, इसलिए अपना ख्याल रखें। आज का दिन भाग्य के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों को अच्छा लाभ मिलेगा। किसी अनजान व्यक्ति से लेन देन करने से बचें। कारोबार में आपकी साख चारों ओर फैलेगी और सहयोगी भी कामों में आपकी पूरी मदद करेंगे। यदि आप किसी से धन उधार लेंगे तो वह भी समय पर आपको आसानी से मिल जाएगा। माता पिता के आशीर्वाद से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। सावधान रहें और क्रोध और जीत जैसी नकारात्मक बातों को अपने स्वभाव में शामिल ना होने दें। किसी के साथ भी बातचीत करते समय अनुचित शब्दों का प्रयोग करने से बचें, वरना वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। तो समय का उचित प्रतिबंध रखें। लव लाइफ, आज का दिन आपके संबंधों को अगले स्तर पर पहुंचाने के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप सिंगल हैं तो किसी के साथ संबंध जोड़ सकते हैं और अगर पहले से ही किसी से जुड़े हैं तो उन्हें शादी के लिए प्रपोज कर सकते हैं। हालांकि मामला तब तक आगे नहीं बढ़ेगा जब तक आप खुद पहल नहीं करेंगे। आपको कमान खुद अपने हाथों में लेनी होगी। अगर कोई खास व्यक्ति आपकी तरफ आकर्षित हो तो हैरान ना हो, क्योंकि आपका आकर्षण और करिश्मा किसी को भी आकर्षित कर सकता है। अभी आप अपने सपनों के राजा या रानी के साथ समय बिताने के इच्छुक हैं, किंतु अचानक आई मुसीबतें आपकी इच्छाओं पर पानी फेर सकती हैं। आज आप अपनी भावनाओं को अपने साथी से व्यक्त करेंगे और इसके लिए कुछ सरप्राइज का भी प्रबंधन कर सकते हैं। चिंता ना करें, आज आपका दिन भाग्यशाली है और आपके हर प्रयास में सफलता मिलेगी। प्यार की ऊर्जा आपको खास बनाती है और यही कारण है कि लोग आपके प्रति आकर्षित होते हैं। करियर, आपका धैर्य, कर्तव्य और जिम्मेदारी की भावना आपके रास्ते में आ रही सभी बाधाओं को दूर करने में सहायक सिद्ध होगी। आपको अपनी हास्य क्षमता को जागृत करना होगा ताकि आप कार्यक्षेत्र में एक अच्छे माहौल का निर्माण कर सकें, जिससे आप आराम से अपने कार्य को कर सकें।
दिन के अंत में एक गंभीर वित्तीय लाभ का मौका आपको मिल सकता है। आपका प्राकृतिक करिश्मा चरम पर है, जो इसे नेटवर्किंग और पेशेवर संबंधों को बढ़ावा देने के लिए एक आदर्श समय बनाता है। व्यक्तियों को आकर्षित करने की आपकी भावना आपके करियर को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। समय का सही प्रबंधन रखें। बात करते हैं प्रेम जीवन की। आज का दिन आपके संबंध को अगले स्तर पर ले जाने के लिए बहुत ही अच्छा है। यदि आप अकेले हैं तो किसी के साथ संबंध बना सकते हैं और यदि पहले से ही किसी के साथ हैं तो उन्हें विवाह के लिए प्रस्तावित कर सकते हैं। हालांकि बात तब तक आगे नहीं बढ़ेगी जब तक आप खुद पहल नहीं करेंगे। आपको कमान खुद अपने हाथों में लेनी होगी। यदि कोई खास व्यक्ति आपकी ओर आकर्षित हो तो आश्चर्यचकित ना हो, क्योंकि आपका आकर्षण और करिश्मा किसी को भी आकर्षित कर सकता है। आप इस समय अपने सपनों के राजा या रानी के साथ समय बिताने के इच्छुक हैं, किंतु अचानक आने वाली परेशानियां आपकी इच्छाओं पर पानी फेर सकती हैं। आज आप अपनी भावनाओं को अपने साथी से व्यक्त करेंगे और इसके लिए एक छोटा सा सरप्राइज भी योजना बना सकते हैं। चिंता न करें, आज आपका दिन भाग्यशाली है और आपके हर प्रयास में सफलता साथ देगी। प्रेम की ऊर्जा आपको विशेष बनाती है और यही कारण है कि लोग आपके प्रति आकर्षित होते हैं। अब बात करते हैं करियर की। आपका धैर्य, कर्तव्य और जिम्मेदारी की भावना आपके रास्ते में आने वाली सभी बाधाओं को दूर करने में सहायक सिद्ध होगी। आपको अपनी हास्य क्षमता को जागृत करना होगा ताकि आपके कार्यक्षेत्र में एक अच्छा माहौल बन सके, जिससे आप आराम से अपने कार्य को कर सकें। दिन के अंत में एक महत्वपूर्ण वित्तीय लाभ का मौका मिल सकता है। आपका प्राकृतिक करिश्मा चरम पर है, जो इसे नेटवर्किंग और पेशेवर संबंधों को बढ़ावा देने के लिए एक आदर्श क्षण बनाता है। व्यक्तियों को आकर्षित करने की क्षमता आपके करियर को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। अप्रत्याशित अवसरों की तलाश करें जो आकस्मिक बातचीत या सामाजिक मेलजोल से उत्पन्न हो सकते हैं। अपने करियर की महत्वाकांक्षाओं पर चर्चा करने से न हिचकिचाएं। आपको मिलने वाला प्रोत्साहन और समर्थन परिवर्तनकारी हो सकता है। हालांकि सहकर्मियों के साथ छोटी मोटी गलतफहमियां हो सकती हैं, लेकिन उन्हें स्पष्ट और खुली बातचीत के माध्यम से आसानी से हल किया जा सकता है। सकारात्मक और सक्रिय रवैया बनाए रखें और अपने करियर को नई ऊंचाइयों तक पहुंचते देखें। आप कार्यक्षेत्र में अपने व्यावहारिक दृष्टिकोण से कई मुद्दों को सुलझाने में सक्षम रहेंगे। फोन और मीडिया जैसी गतिविधियों के माध्यम से कार्य सुचारू रूप से चलता रहेगा। स्टाफ और कर्मचारियों के साथ भी अच्छा व्यवहार रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बात करते हैं सेहत की।
आप अपने नौकरी की मांग के चलते अस्वास्थ्यकर घंटों में भी काम करते रहे हैं, जिससे आपकी सेहत पर बुरा असर पड़ रहा है। सुबह जल्दी उठकर सैर पर जाने और जॉगिंग करने की कोशिश करें, इससे आपका शरीर और मन दोनों ही तरोताजा महसूस करेंगे। आपके कार्यस्थल पर काम का अधिक तनाव होने से आपकी सारी व्यवस्था गड़बड़ा रही है। आपको रिलैक्स करने के लिए कोई स्वस्थ तरीका अपनाना चाहिए। सेहत का ख्याल रखें। आज का उपाय, आज आप विष्णु भगवान की विधिवत पूजा और आराधना करें, शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहे। आपका दिन शुभ हो।